गुड आफ्टरनून बेटा, how are you? I hope आप स्वस्थ होंगे। आज बेटा class plus one subject history में जो चैप्टर हमारा नाइन चल रहा था, तो आज हमारा जो टॉपिक होगा वो होगा बेटा एनसीईआरटी के क्वेश्चनों पर डिस्कशन करेंगे हम। ब्रिटेन सत्रह सौ तिरानवे से 1815 तक कई युद्धों में लिप्त रहा, इसका ब्रिटेन के उद्योगों पर क्या प्रभाव पड़ा बेटा? देखो बेटा, मैं आपको बता दूँ कि 18वीं शताब्दी के दौरान, जैसे हमने पीछे बताया था, इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति की शुरुआत हो गई थी। तो हम देखते हैं अनेक उद्योग स्थापित हो गए थे, लेकिन ये देखने को मिलता है सत्रह सौ तिरानवे से लेकर 1815 तक जो ब्रिटेन है वो युद्ध में व्यस्त था। तो इससे स्वाभाविक है बेटा उद्योगों पर काफ़ी प्रभाव पड़ेगा। तो इसने यही पूछा है भाई क्या प्रभाव पड़ा। तो हम देखते हैं ब्रिटेन सत्रह सौ तिरानवे से 1815 ईस्वी तक युद्धों में जो है शामिल था। समय अवधि में जब ब्रिटेन लगातार फ्रांस के महान सेनापति सम्राट नेपोलियन से जीवन और मरण के संघर्ष में फंसा हुआ था। इस समय लड़ लड़े गए जो भयंकर युद्धों का व्यापक प्रभाव ब्रिटेन के ऊपर भी देखने को पड़ा। तो इसके क्या प्रभाव पड़े बेटा? सबसे पहले हम देखते हैं युद्धों के परिणाम स्वरूप देश की अर्थव्यवस्था क्या हो गई, चरमरा गई। क्योंकि हम देखते हैं सत्रह सौ तिरानवे से अठारह सौ पंद्रह तक जो युद्ध में व्यस्त था, युद्ध में सम्मिलित था, तो इससे जो है ब्रिटेन और कहीं अपना जो है ध्यान नहीं लगा पाया, केवल उनका ध्यान युद्ध की तरफ था। तो इससे कृषि या अन्य जो है उद्योग वो धंधे मतलब ठप हो गए, जिससे उनकी अर्थव्यवस्था पर गहरा जब प्रभाव पड़ा और उनकी अर्थव्यवस्था चरमरा गई। यूरोप के साथ युद्धों के कारण उसका व्यापार वहीं वहाँ से अलग हो गया। व्यापारों के जब बंद हो जाने का प्रभाव वहाँ की फैक्ट्रियों पर भी पड़ा, जिससे वे उद्योग धंधे और कारखाने शीघ्र ही बंद हो गए। उद्योग धंधों व कारखानों के बंद हो जाने से स्वाभाविक है बेटा मजदूरों की जो स्थिति अत्यंत दयनीय होगी, उनकी जो रोजी रोटी छिन गई, वो प्राय बेरोजगार हो गए और भुखमरी के शिकार होने लगे। कौन? मजदूर लोग।
इसके बाद में हम देखते हैं नेपोलियन बोनापार्ट की महाद्वीपीय जो व्यवस्था, आर्थिक बहिष्कार की नीति ने इंग्लैंड को आर्थिक संकट में फंसा दिया। वस्तुतः नेपाल सॉरी, नेपोलियन इंग्लैंड के जो हैं विदेशी जो व्यापार को समाप्त कर देना चाहता था और इंग्लैंड में रोटी तथा मांस की कीमतें आसमान छूने लगी। साथ साथ इंग्लैंड की जो मुद्रा का भी जो है अवमूल्यन हुआ। तो बेटा हम देखते हैं कि जो युद्ध के कारण ब्रिटेन की जो है अर्थव्यवस्था पर काफ़ी प्रभाव देखने को मिला। अब जो हम बात करेंगे वो करेंगे नहर और रेलवे परिवहन के सापेक्ष लाभ के ऊपर। देखो बेटा, नहर और रेलवे परिवहन के काफ़ी फ़ायदे हमें मिले, काफ़ी जो है लाभ देखने को मिलते हैं। नहरों द्वारा खानों से कोयले और लोहे जैसे भारी जो पदार्थों को कारखानों तक ले जाना काफ़ी क्या हो गया, आसान हो गया, सरल हो गया। नहरों द्वारा माल का आयात और निर्यात सबसे सस्ता पड़ देखने को मिला। बड़े बड़े नगरों को जब इन नहरों से मिला दिया गया तो शहरवासियों को सस्ते परिवहन भी उपलब्ध हो गए। अन्य साधनों की अपेक्षाकृत नहरों द्वारा की जाने वाली यात्रा में कम समय लगता था। तो ये सभी क्या है बेटा, नहरों के लाभ मतलब माल को आसानी से पहुँचाए पहुँचाया जाने लगा। एक प्रकार से नहर जो कि आयात और निर्यात का सबसे सस्ता साधन। और हम देखते हैं कि नहरों द्वारा की जाने वाली यात्रा में कम समय लगता था। तो ये सभी क्या हैं, नहरों के सापेक्ष लाभ। अब जो हम बात करेंगे वो रेल परिवहन के सापेक्ष लाभ के ऊपर बात करेंगे। इंग्लैंड के औद्योगिकरण में रेलवे का काफ़ी जो है सराहनीय योगदान रहा, क्योंकि हम देखते हैं इंग्लैंड में जो औद्योगिकरण स्थापित हुआ उसके पीछे जो है परिवहन व संचार एक महत्वपूर्ण कारक रहे हैं। रेल परिवहन से पूर्व यात्रियों को नहर में यातायात के जो साधनों से यात्रा करते समय अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता था, उन्हें उन परेशानियों से छुटकारा मिल गया। रेल की जो गति नहर के यातायात के साधनों की अपेक्षा क्या थी, तीव्र थी, मतलब तेज़ थी, और उस पर बाढ़ या सूखे या तूफान का प्रभाव नहीं पड़ता था। रेल संचार का सबसे सस्ता व सरल साधन है जिससे लोगों को यात्रा करने में आराम हो गया। तो इस प्रकार रेल परिवहन नहर परिवहन की अपेक्षा अधिक फायदेमंद हुई बेटा। तो ये थे रेल परिवहन के लाभ।
अब बेटा हम बात करेंगे इस अवधि में किए गए आविष्कारों की दिलचस्पी की मुख्य विशेषता क्या थी। देखो बेटा 1750 से 1850 के अंतर्गत जो है मध्य ब्रिटेन में काफ़ी नई नई मशीनों का आविष्कार किया गया। तो नई नई मशीनों के माध्यम से काफ़ी लोगों को फ़ायदा मिला और अधिकतर लोगों की दिलचस्पी हुई। तो इससे हम देखते हैं इन आविष्कारों के फलस्वरूप क्या देखने को मिला बेटा, वाणिज्यवाद और उपनिवेशवाद का काफ़ी प्रभाव बढ़ गया बेटा। इन आविष्कारों के कारण अनेक उद्योगों जैसे कि फॉर एग्जांपल लोहा तथा इस्पात उद्योग, कपड़ा उद्योग, जहाज़ निर्माण उद्योगों को काफ़ी क्या मिला, प्रोत्साहन मिला। इन आविष्कारों के लिए वैज्ञानिकों ने ही नहीं बल्कि साधारण लोगों ने प्रयास किए और वे अपने प्रयासों में सफल भी रहे। इन आविष्कारों एवं उपनिवेशवाद के कारण भौगोलिक खोजों बेटा अब हम जो है अगर रेल परिवहन के साप सापेक्ष लाभ लेते हैं तो बेटा इंग्लैंड के औद्योगिकरण में रेलवे का काफ़ी जो है सराहनीय योगदान रहा है, क्योंकि हम देखते हैं माल को एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाना जो है रेल परिवहन एक मितव्ययी साधन रहा। और रेल परिवहन के से पूर्व यात्रियों को नहरों में यातायात के साधनों से यात्रा करते समय अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता था, उन्हें उन परेशानियों से छुटकारा मिल गया। रेल की गति नहर के यातायात के साधनों की अपेक्षा तीव्र थी और उस पर जो है बाढ़, सूखे, तूफान का प्रभाव भी नहीं पड़ता था। और रेल संचार का सबसे सस्ता व सरल साधन है जिससे लोगों को यात्रा करने में आराम हो गया। तो ये सभी क्या है रेल परिवहन के सापेक्ष लाभ। अगला हमारा जो टॉपिक होगा वो होगा बेटा इस अवधि में किए गए आविष्कारों की दिलचस्पी की मुख्य विशेषताओं के ऊपर व्याख्या करें। तो देखो बेटा हम देखते हैं अनेक जो आविष्कार हुए, इन आविष्कारों के फलस्वरूप वाणिज्य और उपनिवेशवाद का प्रभाव बढ़ गया। इन आविष्कारों के कारण अनेक उद्योग जैसे लोहा तथा इस्पात उद्योग, कपड़ा उद्योग, जहाज निर्माण उद्योग को काफ़ी प्रोत्साहन मिला। इन आविष्कारों के लिए वैज्ञानिकों ने नहीं बल्कि साधारण लोगों ने प्रयास किए और वे अपने प्रयासों में सफल भी रहे। इन आविष्कारों एवं उपनिवेशवाद के कारण भौगोलिक खोजों और अंतर्राष्ट्रीय बाजारीकरण को बल मिला। इसके साथ साथ हम देखते हैं कच्चे माल की प्राप्ति तथा तैयार माल की खपत के लिए इंग्लैंड को एक विस्तृत बाजार की आवश्यकता पड़ी। यह स्थिति निसंदेह अधिकाधिक उपनिवेशों की स्थापना के लिए इंग्लैंड को प्रोत्साहित किया। तो ये नए नए आविष्कार से क्या हम देखते हैं 1750 से 1850 के मध्य ब्रिटेन में जो है उपनिवेशवाद, यहाँ तक कि हम देखते हैं कच्चे माल की प्राप्ति या तैयार माल की खपत में सहायक, और इसके साथ साथ हम देखते हैं कि नए नए आविष्कारों से काफ़ी जो है हम देखते हैं उपनिवेशवादी का जो है उदय हुआ। अनेक भौगोलिक खोजों के कारण जो है अंतर्राष्ट्रीय बाजारी बाजारीकरण को जो है बल मिला। तो ये बातें देखने को मिलती है। अब हम लेते हैं कि ब्रिटेन के औद्योगिकरण के स्वरूप कच्चे माल की आपूर्ति को क्या प्रभाव पड़ा। देखो बेटा, विश्व के किसी भी औद्योगिकरण देश को अपने कारखाने को चलाने के लिए कच्चे माल की आवश्यकता होती है। यदि उस देश में कच्चे माल की कमी है तो उसकी आपूर्ति दूसरे देशों से मंगाकर की जाती है। तो ब्रिटेन में लोहे व कोयले की खानें पर्याप्त मात्रा में थी, जिसके कारण उसके लिए लोहा और इस्पात से बनने वाली जो है मशीनों के निर्माण में काफ़ी मदद मिली। फलतः लोहे उद्योग के क्षेत्र में वह अग्रणी देश बन गया। वस्त्र उद्योग में ब्रिटेन का दूसरा प्रमुख उद्योग था। देखो, पहले तो हमने क्या बताया, लोहे व कोयले की खानों में पर्याप्त मात्रा देखने को मिली ब्रिटेन में, इसलिए सर्वप्रथम औद्योगिकरण की क्रांति की शुरुआत जब ब्रिटेन में हुई। दूसरा हम देखते हैं उद्योग के वस्त्र उद्योग के आधार पर भी अगर देखें तो ब्रिटेन दूसरा प्रमुख उद्योग था। उद्योग के लिए कच्चे माल के रूप में कपास की जरूरत थी। वैसे तो इंग्लैंड में उपनिवेशों की के स्थापित होने से पूर्व भी कपड़ा बुनने का काम होता रहता था, क्योंकि हम देखते हैं बेटा बाहर से कच्चा माल जाता था ब्रिटेन में, कपास का जो है अधिकतर जो है ब्रिटेन में जाती थी, वहाँ से जो है बहुमूल्य वस्त्र बनकर जब भारत के बाज़ारों में ही महँगे दाम पर बिकते थे, किंतु बहुत सीमित रूप से। तो उपनिवेशों के स्थापित होने के बाद इंग्लैंड को पर्याप्त मात्रा में कपास आसानी से उपलब्ध होने लगी। विशेष रूप से भारत से प्रतिवर्ष रुई की हजारों गांठें इंग्लैंड पहुंचती थी। हम यह भी कह सकते हैं कि इंग्लैंड के सूती वस्त्र उद्योग का अस्तित्व भारत से पहुँचने वाली रुई की गांठों पर ही निर्भर था, क्योंकि हम देखते हैं बेटा भारत से काफ़ी जब प्रचुर मात्रा में कपास जो है भेजी जाती थी ब्रिटेन।
और रेलवे के निर्माण एवं जहाज़ निर्माण भी इंग्लैंड का एक महत्वपूर्ण उद्योग था। हालाँकि इन उद्योगों के लिए उत्तम कोटि की लकड़ी की आवश्यकता थी। उसे उत्तम कोटि की जो लकड़ी भारत तथा अमेरिका बस्तियों से मिलती थी। यदि इन दोनों स्थानों से उत्तम लकड़ी नहीं मिलती तो संभवतः जहाज़ निर्माण और रेलवे निर्माण उद्योग का उल्लेखनीय विकास नहीं हो पाता। अतः इन बातों से यह स्पष्ट होता है कि ब्रिटेन के औद्योगिकरण के स्वरूप एवं कच्चे माल की आपूर्ति का पर्याप्त जो है प्रभाव कहाँ देखने को मिलता है? ब्रिटेन मतलब भारत और अमेरिका में देखने को मिलता है। अगला जो है टॉपिक लेते हैं ब्रिटेन में स्त्रियों के जो विभिन्न भिन्न जो वर्गों के जीवन पर औद्योगिकरण, औद्योगिक क्रांति का क्या प्रभाव पड़ा। जैसे कि हमने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि ब्रिटेन में जो है औद्योगिकरण की शुरुआत से हम देखते हैं औरतों और बच्चों पर काफ़ी जो है प्रभाव पड़ा। उनका भारी शोषण होता था, उनसे अधिक घंटे काम करवाते थे, वेतन कम दिया जाता था, बच्चों के स्वास्थ्य पर काफ़ी प्रभाव देखने को मिलता था। तो ब्रिटेन में औद्योगिक क्रांति से पूर्व महिलाएँ खेतों के काम में सक्रिय रूप से सहयोग करती थी। पशुओं का पालन पोषण उन्हीं के द्वारा होता था। बच्चों की देखरेख व खाना पकाने का काम उन्हीं के हाथों संपन्न होता था। सूत काटना भी जो है प्राय महिलाएँ करती थी। उन्हें जो है घर के खर्चे के लिए स्त्रियों की जो है को मजदूरी भी करनी पड़ती थी। लेकिन औद्योगिकरण के कारण ब्रिटेन में पुरुष श्रमिकों के साथ स्त्रियों एवं बच्चों की भी हालात और ज़्यादा ख़राब हो गई। उद्योगपति स्त्रियों और पुरुषों की जो है अपेक्षा शीघ्र काम पर रखे लेते थे, क्योंकि वे इतनी सशक्त नहीं होती थी कि संगठन बनाकर उनके अत्याचारों व शोषणवादी जो है प्रवृत्ति के खिलाफत कर सके। तो वे इतनी सक्षम भी नहीं थी कि हिंसात्मक रूप से आंदोलन भी कर सके। ब्रिटेन में औद्योगिकरण के कारण स्त्रियों को जो कारखानों में ज़्यादा देर तक काम करने के लिए फलस्वरूप उसका बुरा प्रभाव देखने को मिलता है स्वास्थ्य पर, क्योंकि मैंने अभी बताया आपको स्त्रियों से जो है आधे घंटे काम करवाते थे और न्यूनतम वेतन दिया जाता था, जिससे उनके स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ा। स्त्रियों का जो गृहस्थ जीवन बर्बाद हो गया। यहाँ तक कि दूसरी तरफ़ औद्योगिकरण के कारण संपन्न व उच्च वर्ग की स्त्रियों का जीवन और भी अधिक आनंदमय हो गया। उन्हें आसानी से आराम व ऐश्वर्य के जो वस्तु प्राप्त होने लगी। उनके जो भौतिक जीवन पर काफ़ी अनुकूल परिवर्तन आया, लेकिन ये धनी जो महिलाएँ थी उनके जीवन ही सुधरा, जबकि निम्न जो मजदूर या निम्न वर्ग की जो है महिलाएँ थी उनकी स्थिति अत्यंत दयनीय थी, शोचनीय थी। यातायात के साधनों के फलस्वरूप उन्हें और भी ज़्यादा आज़ादी प्राप्त हो गई। किसकी? धनी तबके की महिलाओं की स्थिति बताई जा रही है यहाँ पर।
जो औद्योगिकरण से पूर्व सीमित थी। तो इन बातों से ये ज़ाहिर होता है कि जो उच्च वर्ग की महिलाएँ हैं, उनका, उनकी स्थिति तो अच्छी थी, जबकि निम्न वर्ग की महिलाओं की स्थिति अत्यंत दयनीय व शोचनीय थी। उनका भारी शोषण किया जाता था, उन पर बड़े अत्याचार किए जाते थे। निसंदेह रूप से औद्योगिक क्रांति के फलस्वरूप उच्च वर्ग की महिलाओं का जीवन और अधिक सुविधापूर्ण तथा आनंद आनंदमय बन गया। उन्हें नवीन उपभोक्ता वस्तुओं और वह भोजन सामग्री प्राप्त होने लगी। उनकी जीवन शैली में हर दिन बदलाव आने लगा था। तो ऐसे जो है निम्न वर्ग की महिलाओं के ऊपर प्रभाव देखने को मिलता है औद्योगिकरण क्रांति की वजह से। अगला जो है टॉपिक लेते हैं हम, विश्व के भिन्न भिन्न जो है देशों में रेलवे के आ जाने से वहाँ के जनजीवन पर क्या प्रभाव पड़ा, तुलनात्मक विवेचना कीजिए। तो देखो बेटा, रेलवे के आ जाने से जहाँ साम्राज्यवादी राष्ट्रों के कारखानों के लिए कच्चे माल और खाद्य सामग्रियों की आपूर्ति होने लगी, वहीं गुलाम देशों का इन साम्राज्यवादी ताकतों द्वारा और भी अधिक शोषण किया जाने लगा। फलतः उनकी अर्थव्यवस्था एकदम चरमरा गई। किनकी? जो कि साम्राज्यवादी के अधीन रहने वाले जो देश थे, गुलाम देश थे, उनकी स्थिति अत्यंत शोचनीय हो गई। अगली बात आती है, रेलवे के विकास के कारण जहाँ साम्राज्यवादी देशों के लोग धनवान होते गए, वहीं पर उसके कारण उपनिवेशी देशों की जनता बेकार और गरीबी होती चली गई। अगली बात हम देखते हैं, रेलवे के विकास के फलस्वरूप साम्राज्यवादी शक्तियों को विशेष रूप से लाभ मिला, क्योंकि उनका तैयार माल तेज़ी से अपने औपनिवेशिक क्षेत्रों में पहुँचने लगा और उन्हें अधिकाधिक लाभ मिलने लगा। किंतु इसके फलस्वरूप औपनिवेशिक राष्ट्रों के ऊपर बहुत दुष्प्रभाव पड़ा। वहाँ पर निर्धनता, शोषण व भुखमरी चारों तरफ से फैल गई। ये स्थिति देखने को मिली। रेलवे का विकास खासकर साम्राज्यवादी शक्तियों के लिए लाभप्रद रहा, क्योंकि इससे उन्हें कच्चे माल को ले जाने और तैयार माल को अपने अधीन राष्ट्रों में खपत करने का पूरा पूरा अवसर मिलने लगा। औपनिवेशिक राष्ट्रों में रेलवे का निर्माण साम्राज्यवादी शक्तियों ने अपने हितों की पूर्ति के लिए किया। अगर हम हम बात करें जो भी रेलवे का आविष्कार किया ब्रिटिश लोगों ने, वो अपने फ़ायदे के लिए किया। जो भी ब्रिटिश लोगों के द्वारा जो नीतियाँ लागू की गई, वो सभी जब ब्रिटिश लोगों ने अपने हित के लिए, अपने उद्देश्यों को पूर्ति करने के लिए की गई। इसके साथ साथ हम देखते हैं साम्राज्यवादी शक्तियों द्वारा स्वतंत्र किए जाने वाले अब रेलवे के विकास का लाभ उन राष्ट्रों को भी मिलने लगा जो सदियों से इसके लाभों से वंचित रह गए थे। अब उन राष्ट्रों की जो सरकारों को रेलवे से अत्यधिक आय हो रही थी, अत्यधिक आय प्राप्त हो रही थी। इसके साथ साथ हम देखते हैं रेलों के निर्माण में साम्राज्यवादी देशों ने बाहरी आक्रमणों तथा आंतरिक विद्रोह का सुगमता से मुकाबला किया। इसका कारण यह था कि फौजों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक आसानी से ले जाया जा सकता था, जबकि राष्ट्रीय भावना से ओतप्रोत आंदोलनकारियों के लिए वह विकास प्रतिक्रियावादी था। इसके बाद में बेटा हम देखते हैं कि भारत जैसे औपनिवेशिक राष्ट्र के लिए रेलवे का एक बड़ा ही महत्व था। इसकी सहायता से देश में राजनीतिक चेतना जागृति आई। अब उपनिवेशों के विभिन्न भागों में रहने वाले लोगों के मध्य विचारों का संचार आसानी से होने लगा, जबकि यह संचार उपनिवेशवाद के लिए घातक देखने को मिला। इसके साथ साथ हम देखते हैं बेटा, रेलवे के निर्माण से औपनिवेशिक राष्ट्र को आर्थिक रूप से लाभ पहुँचा। इससे इन राष्ट्रों को व्यापार में वृद्धि हुई। हम कह सकते हैं कि उनका आंतरिक व्यापार चमक उठा, जबकि उपनिवेशों का देशी व्यापार छिन्न भिन्न होता देखने को मिला। रेलों ने रेलों ने उपनिवेशों में जो आधुनिक उद्योगों को प्रोत्साहित किया। भारत जैसे उपनिवेश में रेलवे द्वारा सभी आंतरिक व प्रमुख बंदरगाहों को, को जुड़ने का अवसर भी मिला। फलतः देश के विभिन्न भागों में आधुनिक उद्योगों की स्थापना होने लगी। इसके साथ साथ हम देखते हैं रेलवे के विकास से उपनिवेशों में रेलों के आगमन से अकालों की जो भीषणता को कम करने की सहायता मिली। इसकी सहायता से अभावग्रस्त एवं अकालग्रस्त क्षेत्रों में खाद्यान्न व अन्य आवश्यक वस्तुएँ शीघ्रतापूर्वक पहुंचाई जा सकती थी तथा समय रहते ही उचित कार्रवाई भी की जा सकती थी। ये सभी हमने क्या बताया बेटा, एक रेलवे के निर्माण से मानो किस प्रकार से फ़ायदा या लाभ अर्जित हुआ, तो वो बातें हमने यहाँ पर आपको बताई। तो बेटा इस वीडियो के माध्यम से जो जो टॉपिक हमने आपको समझाए, I hope आपके समझ में आ गए होंगे। इन टॉपिक से संबंधित जो क्वेश्चन बनते हैं उन सभी क्वेश्चनों को अपने फेयर नोटबुक में आपने राइट करना है और लर्न करना है। Okay, nice talking to you बेटा, थैंक यू.